सीतापुर नामक गांव में एक स्कूल था, जिस स्कूल में एक गरीब टीचर निहारिका मैम पढ़ाया करती थी, जो बहुत ही ज़्यादा गरीब थी। उनके सर पर तीन छोटे भाई बहनों की जिम्मेदारी थी और एक बीमार अपाहिज माँ की जिम्मेदारी थी। एक हादसे में निहारिका के पिता उसे हमेशा हमेशा के लिए अकेला छोड़कर चले जाते हैं और माँ भी अपाहिज हो जाती हैं, जिस वजह से घर की पूरी जिम्मेदारी निहारिका के ऊपर ही आ जाती है। और उसने अपनी माँ और अपने छोटे भाई बहनों के लिए शादी भी नहीं की थी और उसकी शादी की उम्र भी निकल चुकी थी और अब वो स्कूल में पढ़ा पढ़ा कर अपने परिवार का पालन पोषण कर रही थी। मेरे प्यारे भाई बहनों, यह तो बताओ तुम्हारा प्रोजेक्ट कैसे गया, अच्छा गया या नहीं? तुमने तो अपने प्रोजेक्ट के बारे में मुझे बताया ही नहीं। निहारिका दीदी, प्रोजेक्ट तो बहुत अच्छा था। हमारी class teacher ने हमारी बहुत ही ज़्यादा तारीफ की। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपकी वजह से हम हमेशा स्कूल में फर्स्ट आते हैं और आपकी ही वजह से हमारे सारे प्रोजेक्ट अच्छे बनते हैं। दीदी दीदी, हम भी आपसे ही पढ़ना चाहते हैं। आप हमारा एडमिशन अपने ही स्कूल में क्यों नहीं कर लेती? अरे बेटा, तुम जानते तो हो ही, जिस स्कूल में निहारिका पढ़ाती है वह स्कूल कितना ज़्यादा महंगा है। हम तुम्हारा एडमिशन वहाँ नहीं करा सकते और जिस स्कूल में तुम पढ़ रहे हो वो भी तो बुरा नहीं है। बेटा, ऐसी जिद मत करो। हाँ माँ, आपने बिल्कुल ठीक कहा, जिस स्कूल में हम पढ़ रहे हैं वो भी अच्छा है। राहुल, ये तुम कैसी बातें कर रहे हो, वो स्कूल भी तो अच्छा है और हमारी मदद के लिए हमारी दीदी तो हमारे साथ ही है। मैं तो ये सोचकर परेशान हूँ, जब दीदी की शादी हो जाएगी तब हमारा क्या होगा। दीदी, माँ ने तुम्हारी शादी की बात दोबारा चलाई है। माँ, मैंने आपसे कितनी बार कहा है कि मुझे शादी नहीं करनी। मैं आपको और अपने छोटे भाई बहन को छोड़कर कहीं नहीं जाऊंगी। मुझे शादी वादी नहीं करनी। अरे बिटिया, एक ना एक दिन तो तेरी शादी होनी ही है और तू हमारी जिम्मेदारी का बोझ अपने कांधों पर कब तक उठाती रहेगी? और जब तक तेरे छोटे भाई बहन अपने पैरों पर खड़े होंगे, जब तक तेरी उम्र ढल जाएगी। मेरी प्यारी बच्ची, अभी भी समय है, शादी कर ले। देखो माँ, आपने मुझे पढ़ाया लिखाया, इस काबिल बनाया, मैं टीचर बन गई और अब स्कूल में पढ़ा रही हूँ। आपने मुझे उस दिन के लिए तो नहीं पढ़ाया था कि एक दिन मेरी शादी हो जाएगी और मैं आपसे मुंह मोड़ लूँगी, नहीं ना। बस मैंने कह दिया सो कह दिया। मेरी ज़िंदगी मेरे परिवार वालों के लिए है, आपके लिए है। दोबारा से ऐसी बातें मत करना, ठीक है? अब मैं जा रही हूँ पढ़ाने, और मेरे प्यारे भाई बहनों तुम भी जल्दी से नाश्ता कर कर स्कूल जाओ। और माँ आप दवाई समय पर ले लेना और इस टॉपिक पे दोबारा बात नहीं करना। और ऐसा कहकर निहारिका स्कूल में पढ़ाने आ जाती है। निहारिका बहुत ही ज़्यादा अच्छी टीचर थी, वो बहुत ही ज़्यादा प्यार से बच्चों को पढ़ाती थी और बच्चे भी निहारिका मैम को पसंद करते थे क्योंकि निहारिका मैम बहुत ही ज़्यादा प्यार से समझाती थी, कभी भी किसी बच्चे के ऊपर हाथ नहीं उठाती थी। अगर उन्हें कई बार बच्चों को समझाना पड़ता था तो वो प्यार से ही कई बार समझाया करती थी। <laughs> अरे नहीं नहीं मेरे प्यारे बच्चों, इस तरह से नहीं। चलो ठीक है, एक बार समझ में नहीं आ रहा तो कोई बात नहीं, हम दोबारा कोशिश करते हैं। अगर दोबारा भी समझ में नहीं आएगा तो तीसरी बार समझने की कोशिश करेंगे, और अगर तीसरी बार भी समझ में नहीं आया तो हम चौथी बार समझने की कोशिश करेंगे। लेकिन समझने की कोशिश करते रहेंगे क्योंकि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। एक ना एक दिन हमारी कोशिश रंग लेकर ही आ जाती है। इसलिए घबराओ नहीं, डरो नहीं और बस फोकस से पढ़ते रहो। चलो दोबारा कोशिश करो। निहारिका मैम आप कितनी ज़्यादा अच्छी हैं। मेरा भाई सिक्स्थ क्लास सेक्शन ए में पढ़ता है और उसकी class teacher तो बहुत ही ज़्यादा खड़ूस है, एक बार समझाती है और दूसरी बार समझाती ही नहीं है, और अगर गलती से किसी ने दूसरी बार पूछ लिया तो उसकी पिटाई भी करती है। और आप तो बहुत अच्छी तरह समझाती हैं, बार बार समझाती हैं। और इस तरह निहारिका मैम बहुत ही ज़्यादा प्यार से बच्चों को पढ़ा रही थी और उनके क्लास के बच्चे निहारिका मैम को बहुत ही ज़्यादा पसंद क्या करते थे। ऐसे ही समय बीत रहा था, एग्ज़ाम हो जाते हैं, सभी बच्चे अच्छे नंबरों से पास हो जाते हैं और अब वो सभी स्टूडेंट दूसरी क्लास में पहुंच जाते हैं और उन्हें अपनी class teacher को छोड़कर दूसरी क्लास में जाना अच्छा नहीं लगता और वो अपनी टीचर से कहते हैं, निहारिका मैम हमें आपसे ही पढ़ना है, हमें सरिता मैम से नहीं पढ़ना। आप बहुत अच्छा पढ़ाती हैं, आप हमारी class teacher नहीं बन सकती। नहीं मेरे प्यारे बच्चों, मैं सिर्फ फिफ्थ क्लास को ही पढ़ा सकती हूँ। अब तुम सिक्स क्लास में चले जाओ और सरिता मैम बहुत अच्छी हैं, वो बहुत अच्छा पढ़ाती हैं और तुम्हारी मदद करने के लिए मैं हूँ ना। जब भी कहीं भी कोई भी परेशानी या कोई भी दिक्कत आए तो बिना झिझक मेरे पास आ जाना, ठीक है? घबराने की ज़रूरत नहीं है और मन लगाकर पढ़ाई करना। अब जाओ अपनी क्लास में बैठो।
कोई भी स्टूडेंट निहारिका मैम को छोड़कर नहीं जाना चाहता था, वो उन्हीं से पढ़ना चाहते थे। सभी बच्चे उदास होकर सरिता मैम की क्लास में चले जाते हैं। ऐसे ही कुछ दिन बीत जाते हैं। एक दिन सपना सरिता मैम से कहती है, सरिता मैम मुझे समझ में ही नहीं आ रहा, एक बार और समझा दीजिए ना। आपको पता है निहारिका मैम हमें एक बार नहीं, दो बार नहीं, बार बार समझाती थी। जब तक हमें समझ में नहीं आता था तब तक हमें समझाती रहती थी। आप भी वैसा ही पढ़ाइए ना जैसा निहारिका मैम पढ़ाती थी। सपना इधर आओ, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे निहारिका मैम से मिलाने की? मैं उस जैसी गरीब फटीचर नहीं हूँ और ना ही मेरा घर उसकी तरह झोपड़ी जैसा है। मैं अमीर हूँ, अमीर। मेरा घर महलों जैसा है और मेरा ड्रेसिंग सेंस देखो, सोने की ज्वेलरी देखो, और वो गरीब, उसके पास तो कुछ भी नहीं है, ना सोने की कोई भी ज्वेलरी और ना ही घर, और इतनी गंदी साड़ी पहन कर आती है। और तुम मुझे उस जैसी गरीब टीचर से मिलाने की कोशिश में लगी हो। मैं उस जैसी कभी नहीं हो सकती। दोबारा से मुझे उस गरीब निहारिका टीचर में मिलाने की कोशिश मत करना, आई बात समझ में, वरना अच्छा नहीं होगा। और तुम्हें ध्यान से पढ़ना होगा। मैं बस एक बार समझाती हूँ, अगर एक बार में समझ में आता है तो ठीक, वरना मैं दोबारा नहीं समझाऊंगी। अंडरस्टैंड? जाओ डेस्क पर बैठो। बदतमीज, मुझे चले गरीब टीचर से मिलाने। हम्म? सरिता मैम की यह बातें सुनकर सभी बच्चे सहम से जाते हैं और वो एक बार समझने की कोशिश करते हैं, लेकिन उन्हें समझ में ही नहीं आता। और वो लंच टाइम में निहारिका मैम के पास आ जाते हैं ताकि वह टॉपिक को अच्छी तरह से समझ जाएं। निहारिका मैम, सरिता मैम बहुत ही ज़्यादा बुरी है। आपको पता है, अगर हम आपकी थोड़ी भी तारीफ कर देते हैं तो गुस्से से तिल मिला जाती है और ये टॉपिक अच्छी तरह भी नहीं समझाया, कुछ भी समझ में नहीं आया। मेरे प्यारे बच्चों, अगर सरिता मैम को मेरी तारीफ सुनने के बाद गुस्सा आ जाता है तो मेरी तारीफ मत किया करो। सरिता मैम गुस्से की थोड़ी तेज़ है, लेकिन वो पढ़ाते ही बहुत अच्छा है। अगर तुम्हें ये टॉपिक समझ में नहीं आया तो कोई बात नहीं, लाओ दिखाओ, मैं अभी समझा देती हूँ। वाह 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 निहारिका मैम वाह, आपकी चालाकी को तो दाद देनी पड़ेगी। आप मेरे ही क्लास के बच्चों को अपनी मुट्ठी में करना चाहती हैं। ये टॉपिक मैंने अपने क्लास के बच्चों को अच्छी तरह समझा दिया था, लेकिन आप बच्चों को ये दिखाना चाहती हैं कि मैं अच्छा नहीं पढ़ाती, मेरी छवि इस स्कूल में बुरी बनाना चाहती हैं। आप मेरे ही क्लास के बच्चों को मेरे खिलाफ खड़ा कर रही हैं। आखिर आपका एजेंडा क्या है? आप करना क्या चाहती हैं? आपका मकसद क्या है? आप जैसी गरीब टीचर का मकसद और हो भी क्या सकता है? छोटी सोच वाले गंदे गरीब टीचर। हम्म?
सरिता मैम, ये आप कैसी बातें कर रही हैं बच्चों के सामने? अमीरी गरीबी क्या होती है और स्कूल में इस तरह की बात आपके मुंह से शोभा नहीं दे रही। हम बच्चों को भेदभाव करना नहीं सिखाते, हम बच्चों को एकता सिखाते हैं, हम बच्चों को सभी के साथ रहना सिखाते हैं, हम बच्चों को बताते हैं कि अमीरी गरीबी कुछ नहीं होती, जात पात कुछ नहीं होती, और आप इस तरह की बातें कर कर बच्चों के दिमाग में क्या डाल रही हैं। उन्हें ये टॉपिक समझ में नहीं आ रहा था तो बस मैं समझाने लगी। और मैं गरीब ज़रूर हूँ लेकिन आपकी गुलाम नहीं, आप मुझसे इस तरह से बात नहीं कर सकती। <laughs> देखो तो गरीब टीचर को कितना ज़्यादा गुस्सा आ रहा है। अगर मैं तुझ जैसी गरीब टीचर को गरीब नहीं कहूँगी तो फिर क्या अंबानी की बेटी कहूँगी, रानी है कहीं की। देखो तो गरीब को गरीब कहने पर कितना बुरा लग रहा है। तुम जैसों को गरीब नहीं कहा जाएगा तो फिर क्या कहा जाएगा, गरीब। हम्म? सरिता मैम, ये आप किस लैंग्वेज में निहारिका मैम से बात कर रही हैं? आप ऐसी थर्ड क्लास लैंग्वेज बच्चों के सामने यूज़ भी कैसे कर सकती हैं? आप हमारे स्कूल की रेपुटेशन मिट्टी में क्यों मिला रही हैं? और निहारिका मैम ने ठीक ही तो कहा, मेरे स्कूल में कोई भेदभाव नहीं होगा, मेरे स्कूल में सभी टीचर एक समान हैं, वो किस जनजाति से आती हैं, उनका स्टेटस क्या है, इससे मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इस स्कूल में सभी टीचर्स डिग्री लेकर आई हैं तो पढ़ा रही हैं। दोबारा से मैं आपको इस तरह से बात करते हुए ना देखूं, बच्चों के ऊपर क्या असर होगा, थोड़ा तो ध्यान रखो। प्रिंसिपल मैम सभी के सामने सरिता मैम को बहुत ही ज़्यादा खरी खोटी सुनाती हैं, जिस वजह से सरिता मैम को बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आ जाता है और वो गुस्से से तिल मिला जाती हैं, क्योंकि प्रिंसिपल मैम ने आज से पहले कभी भी किसी टीचर से इस तरह से बात नहीं की थी और अब वो निहारिका मैम से बदला लेने की सोच लेती हैं। झोपड़पट्टी से आने वाली गरीब क्लास टीचर की इतनी हिम्मत कि उसकी वजह से प्रिंसिपल मैम मुझे बातें सुनाए। मैं एक अमीर परिवार से आती हूँ, मेरा स्टेटस उससे कहीं ज़्यादा ऊंचा है, लेकिन मेरी इज्जत मिट्टी में मिला दी इस गरीब झोपड़पट्टी वाली टीचर ने। मुझे इसे अच्छी तरह से सबक सिखाना होगा, मैं इसे छोड़ूंगी नहीं। और इसकी क्लास के बच्चे इसे बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं ना। अब देख निहारिका, मैं तेरे साथ करती क्या हूँ गरीब, अब देख मुझसे बच के रहना। इस तरह से सरिता मैम बस एक मौके की तलाश में थी कि वो किस तरह बेचारी निहारिका मैम को सबक सिखा सके। ऐसे ही समय बीत रहा था। एक दिन पूरे स्कूल को पिकनिक पर जाना था। सभी बच्चे बहुत ही ज़्यादा खुश थे कि वो पिकनिक पर जा रहे थे और जिस मौके की तलाश सरिता मैम को थी वो मौका उन्हें मिल जाता है।
<laughs> इससे अच्छा मौका मुझे कभी नहीं मिलेगा। गरीब निहारिका, तेरी वजह से पूरे स्कूल में मेरी इंसल्ट हुई थी ना, अब देख मैं तुझे इस दुनिया से कैसे गायब करती हूँ, कैसे गायब करती हूँ, तेरा पत्ता ही साफ कर देती हूँ। गरीब निहारिका टीचर, तू बचेगी नहीं। और इस तरह से सरिता मैम बेचारी निहारिका मैम को मारने का प्लान बना लेती हैं। सभी बच्चे बहुत खुश थे और पूरा स्कूल पिकनिक घूमने चला जाता है। सब बहुत ही ज़्यादा इंजॉय कर रहे थे। निहारिका मैम सभी बच्चों के साथ खेल रही थी, मौज मस्ती कर रही थी, उन्हें बहुत ही ज़्यादा मज़ा आ रहा था। सरिता मैम जानबूझकर उनके क्लास के बच्चों को एक ऐसी जगह पर ले जाती हैं जहां पर जंगली जानवर थे। देखो बच्चों, तुम यहीं पर खेलो, मैं अभी आ जाती हूँ, ठीक है? आप हमें यहाँ पर क्यों लेकर आई हैं? यहाँ पर तो निहारिका मैम भी नहीं है। कहाँ है निहारिका मैम? अरे बस दो मिनट, तुम्हारी class teacher आती ही होगी। ऐसा कहकर सरिता मैम वहाँ से चली जाती हैं। प्रिंसिपल मैम निहारिका मैम से कहती हैं, निहारिका मैम आपके क्लास के बच्चे नज़र नहीं आ रहे, कहाँ है वो? देखो घर जाने का समय हो गया है, उनके पेरेंट्स का बार बार फ़ोन आ रहा है, मुझे आपके क्लास के बच्चों की उनके पेरेंट्स से बात करानी है, कहाँ है आपके क्लास के बच्चे? प्रिंसिपल मैम मुझे भी समझ में नहीं आ रहा, पता नहीं कहाँ चले गए। उन्हें मैंने समझाया था कि मुझे छोड़कर कहीं मत जाना, मेरा हाथ पकड़ कर रखना, और मैं उनके साथ अभी थोड़ी देर पहले खेल भी रही थी, लेकिन अचानक पता नहीं कहाँ चले गए। अरे निहारिका मैम, आपकी क्लास के बच्चे आपको छोड़कर कहाँ जा सकते हैं? आपको वैसे भी इतनी लापरवाही नहीं करनी चाहिए थी। हमारी जिम्मेदारी है अपने क्लास के बच्चों को संभाल कर रखने की, लेकिन आपने एक छोटी सी जिम्मेदारी भी नहीं निभाई। कहाँ है आपके बच्चे? मैंने उन्हें झाड़ी की तरफ जाते हुए देखा था। निहारिका मैम ये सुनकर घबरा जाती हैं क्योंकि उन्हें पता था कि झाड़ी की तरफ जंगली जानवर रहते हैं और वो ये सुनकर बहुत ही ज़्यादा घबरा जाती हैं और वो तुरंत झाड़ी की तरफ भागती हैं। यह देखकर सरिता मैम बहुत ही ज़्यादा खुश हो रही थी। निहारिका मैम तुरंत वहाँ पर पहुँच जाती हैं और वहाँ जाकर देखती हैं तो सभी स्टूडेंट्स को चारों तरफ से जंगली जानवरों ने घेर रखा था। बच्चे बहुत ही ज़्यादा फूट फूट कर रो रहे थे। <laughs> निहारिका मैम, निहारिका मैम हमें बचा लीजिए, निहारिका मैम हमें बचा लीजिए, हमें सरिता मैम झूठ बोलकर यहाँ लेकर आई कि यहाँ पर आप हैं और हमें ढूंढ रही हैं, इसलिए हम उनके साथ यहाँ पर आ गए। आप कहाँ चली गई?
निहारिका मैम, हमें जंगली जानवरों से बचा लीजिए, वरना ये हमें कच्चा चबा जाएंगे। निहारिका मैम, हमें बचा लीजिए। निहारिका मैम दाएं बाएं कुछ नहीं देखती और वो जंगली जानवरों के बीच में कूद पड़ती हैं और वो उन सभी बच्चों को उन जंगली जानवरों से बचा लेती हैं, लेकिन अपनी जान नहीं बचा पाती और एक जानवर उन्हें अपने पंजों से जख्मी कर कर भाग जाता है। सभी स्टूडेंट्स को बहुत ही ज़्यादा दुख होता है कि उनकी इतनी अच्छी class teacher उन्हें छोड़कर चली गई। प्रिंसिपल मैम को सरिता मैम की सच्चाई पता चल जाती है और वो उन्हें पुलिस के हवाले कर देती हैं। सभी स्टूडेंट्स अपनी गरीब क्लास टीचर की अर्थी उनके घर लेकर जाते हैं, जिसे देखकर उनके भाई बहन भी और माँ भी बहुत ही ज़्यादा फूट फूट कर रोती हैं, क्योंकि उनकी इतनी अच्छी बेटी, उनकी इतनी अच्छी बहन उन्हें हमेशा हमेशा के लिए छोड़कर चली जाती है। तभी प्रिंसिपल मैम कहती हैं, निहारिका मैम बहुत अच्छी थी, आप चिंता मत कीजिए, मुझे आपकी गरीबी का अंदाज़ा है, क्योंकि निहारिका मैम मुझे हमेशा बताती थी तीनों बच्चों की पढ़ाई की जिम्मेदारी मेरी है और जब तक आपके तीनों बच्चे अपने पैरों पर खड़े नहीं हो जाते तब तक घर का राशन भी मेरी ही तरफ से भरा जाएगा। आप बिल्कुल भी चिंता मत कीजिए, इतनी अच्छी टीचर के लिए हम इतना तो कर ही सकते हैं। कुछ समय बाद निहारिका मैम का दाह संस्कार हो जाता है। ऐसे ही समय बीत रहा था और अब तीनों भाई बहन उस स्कूल में पढ़ने जाने लगते हैं और प्रिंसिपल मैम उनके घर का सारा खर्चा उठा रही थी। निहारिका मैम के अच्छे स्वभाव की वजह से उनके परिवार के साथ कुछ भी गलत नहीं होता। प्रिंसिपल मैम उनकी पूरी जिम्मेदारी निभा रही थी और सरिता जो उन्हें बर्बाद करना चाहती थी वो खुद बर्बाद जेल में चक्की पीस रही थी और उनके लिए कोई भी नहीं आता, उन्हें उनके के की सज़ा मिल जाती है। गरिमा एक बहुत ही ज़्यादा गरीब लड़की थी जिसके पिता की असामान्य मृत्यु हो जाती है और माँ मेहनत मजदूरी कर कर गरिमा का पालन पोषण करती हैं और उसे पढ़ाती हैं। गरिमा रात दिन मेहनत से मन लगाकर पढ़ाई करती थी ताकि वह अपने पैरों पर खड़ी होकर अपनी माँ को इस गरीबी से बाहर निकाल सके और दोनों माँ बेटी एक सुखी जीवन जी सकें। लेकिन जिस स्कूल में बेचारी गरीब गरिमा पढ़ रही थी उस स्कूल में अच्छी तरह से शिक्षा नहीं दी जा रही थी। ऐसे ही एक दिन गरिमा प्रिंसिपल मैम के पास शिकायत लेकर जाती है। प्रिंसिपल मैम, हमारे स्कूल के सभी टीचर्स आपस में गप्पे लड़ाते रहते हैं, कोई भी पढ़ाने आता ही नहीं है। सिर्फ एक टीचर आती है और वो भी अच्छा नहीं पढ़ाती। अगर स्कूल की यही स्थिति रही तो हम जैसे गरीब बच्चे आगे कैसे बढ़ पाएंगे, कैसे पढ़ पाएंगे?
गरिमा, इस स्कूल का इतना ही बजट है, अगर तुम्हें स्कूल से इतनी ही दिक्कत हो रही है तो हमारे स्कूल को छोड़कर चले जाओ और जाओ पढ़ो किसी बड़े स्कूल में जहाँ तुम्हें अच्छी शिक्षा मिल सके। यहाँ पर तो इतने में इतना ही मिलेगा। गरिमा बहुत आस उम्मीद लेकर प्रिंसिपल मैम के पास गई थी, लेकिन प्रिंसिपल मैम की यह बात सुनकर गरिमा बहुत ही ज्यादा दुखी हो जाती है और वह घर आ जाती है। शाम को जब गरिमा की माँ काम कर कर वापस आती है और गरिमा को उदास देखती है तो वह गरिमा से कहती हैं, क्या हुआ मेरी गुड़िया रानी, इतनी ज्यादा उदास क्यों हो? माँ, जिस स्कूल में मैं पढ़ने जाती हूँ वहाँ पर शिक्षा के नाम पर कुछ भी नहीं है। सभी टीचर्स आपस में गप्पे लड़ाती रहती हैं, प्रिंसिपल मैम भी फ़ोन पर बातें करती रहती हैं, बच्चों को कुछ भी नहीं सिखाया जाता, कुछ भी नहीं पढ़ाया जाता। माँ, इस तरह से तो मैं अपने पैरों पर कभी खड़ी नहीं हो पाऊंगी। अरे बेटी, तू परेशान क्यों होती है? मैं जहाँ पर काम करती हूँ ना, वह मैम साहब बहुत अच्छी हैं, उनकी बेटी बहुत बड़े स्कूल में जाती है। बेटी, मैं बात करके देखती हूँ, क्या पता मैम साहब तुम्हारा भी एडमिशन करा दें और तुम भी बड़े स्कूल में पढ़ने जाओ और इंग्लिश फटाफट बोलो। माँ, वह अमीर लोग हैं, सेठ लोग हैं, इतनी फीस आप नहीं दे पाएंगी। बड़े स्कूलों में तो सिर्फ अमीर बच्चे ही पढ़ सकते हैं, हम जैसे गरीब बच्चे नहीं। ऐसा कहकर गरिमा रोने लगती है। गरिमा की माँ अपनी बेटी के आंसू साफ करती है और उसे गले लगा लेती है और अगले दिन अपने काम पर चली जाती है। आज सुजाता का काम करने में बिल्कुल भी मन नहीं लग रहा था, वह उल्टा सीधा काम कर रही थी। सुजाता, तुम्हारी तबीयत तो ठीक है? अगर तबीयत ठीक नहीं थी तो छुट्टी ले लेती, अपनी सेहत का भी तो ख्याल रखो। मैम साहब, मेरी तबीयत बिल्कुल ठीक है, मैं तो बस मेरी बेटी की तरफ से परेशान हूँ। मैं चाहती हूँ कि मेरी बेटी स्वाति बिटिया की तरह बड़े स्कूल में पढ़ने जाए, इंग्लिश फटाफट बोले, क्योंकि जिस स्कूल में वह पढ़ती है उस स्कूल में तो पढ़ाई होती ही नहीं है। और गरिमा पढ़ाई में बहुत होशियार है, उसे पढ़ने का बहुत शौक है, लेकिन हम गरीबों के बच्चे बड़े स्कूल में कैसे पढ़ सकते हैं? हमारे पास तो इतने पैसे ही नहीं हैं, हम तो बस सपने ही देख सकते हैं। अरे क्यों नहीं सुजाता, गरीबों को भी सपने देखने का पूरा अधिकार है और वह भी अपने सपनों को पूरा कर सकते हैं। तुम्हें परेशान होने की जरूरत नहीं है। गरिमा भी स्वाति के स्कूल में पढ़ने जा सकती है, राइट टू एजुकेशन के तहत। मैम साहब, क्या कहा आपने? र, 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 राइट क्या कह रही हैं? मुझे तो कुछ भी समझ में नहीं आ रहा। सुजाता की मालकिन सुजाता को राइट टू एजुकेशन के बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन देती हैं, जिसे सुनने के बाद वह खुश हो जाती है और घर जाने के बाद गरिमा को भी बताती है। गरिमा भी यह खबर सुनकर बहुत खुश होती है, क्योंकि दोनों माँ बेटी को राइट टू एजुकेशन के बारे में पता ही नहीं था कि सरकार कुछ गरीब बच्चों के लिए कुछ सीट आरक्षित रखती है और उसकी फीस सरकार की तरफ से ही दी जाती है।
गरिमा पढ़ाई में बहुत होशियार थी। उसका स्कूल में टेस्ट होता है और राइट टू एजुकेशन के तहत उसका स्वाति के बड़े स्कूल में एडमिशन हो जाता है। गरिमा का स्कूल में आज पहला दिन था, तभी स्वाति की कुछ दोस्त गरिमा को देखकर कहती हैं, अरे यार स्वाति, मैंने इस लड़की को कहीं देखा है, लेकिन कहाँ कहाँ याद ही नहीं आ रहा। कहाँ देखा, बिल्कुल भी याद नहीं आ रहा। अरे यार क्या नैना, तुमने इसे मेरे घर में ही तो देखा था। यह मेरी नौकरानी की बेटी है गरिमा। अब देखो हमारे घर पर झाड़ू पोंछा करने वाले नौकरों के बच्चे भी हमारे साथ हमारी बराबरी करने के लिए हमारे स्कूल में पढ़ने आ गए, लेकिन यह ज्यादा दिन इस स्कूल में टिक नहीं पाएगी, गरीब स्टूडेंट। <laughs> हाँ यार, तूने बिल्कुल ठीक कहा, और यह नौकर हमेशा नौकर ही रहेंगे, हमारी बराबरी कभी नहीं कर पाएंगे। बेचारी ने इस स्कूल में एडमिशन तो करा लिया, लेकिन यहाँ की पढ़ाई इतनी ज़्यादा हार्ड है, यह कर ही नहीं पाएगी। दुम दबाकर दो दिन में ही भाग जाएगी। <laughs> बेचारी गरीब। गरिमा चुपचाप सभी अमीर स्टूडेंट्स की बातें सुनती रहती है। उसकी आंखों से आंसू बह रहे थे कि उसकी गरीबी का, उसकी ड्रेस का, उसके जूतों का सब कितना मजाक उड़ा रहे हैं, लेकिन उसकी मंजिल साफ थी, उसे अपना भविष्य उज्जवल बनाना था। वह यहाँ किसी से लड़ाई झगड़ा करने नहीं आई थी, इसलिए वह चुपचाप क्लास में जाकर बैठ जाती है और अपनी पढ़ाई करती है। टीचर्स सभी बच्चों को पढ़ाती हैं और चली जाती हैं। ऐसे ही समय बीत रहा था। गरिमा सभी टीचर्स के पीरियड पूरे लेती और ध्यान से पढ़ाई करती थी। ऐसे ही एक दिन class teacher सभी बच्चों से कहती हैं, गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज मुझे आप सभी बच्चों को इम्पोर्टेंट न्यूज़ देनी है। हमारे स्कूल में एक इंग्लिश स्पीच कंपटीशन होने वाला है। जो भी बच्चा इस इंग्लिश स्पीच कंपटीशन में फर्स्ट आएगा उसे स्कूल की तरफ से सम्मानित तो किया ही जाएगा, लेकिन धनराशि भी दी जाएगी, वो भी पूरे दस हज़ार रुपये। यह कंपटीशन सिर्फ आप सभी बच्चों की इंग्लिश इम्प्रूव करने के लिए किया जा रहा है, इसलिए सभी बच्चे इस कंपटीशन में पार्टिसिपेट करेंगे। Okay, understand? <laughs> मैम आपने क्या कहा, सभी बच्चों को पार्टिसिपेट करना है? <laughs> लेकिन हमारे स्कूल की, हमारी क्लास की सबसे गरीब हिंदी मीडियम बेचारी गरीब, वो कैसे इस इंग्लिश स्पीच कंपटीशन में पार्टिसिपेट कर सकती है? इसे तो इंग्लिश का ई भी नहीं आता। <laughs> स्वाति, यहाँ कोई बच्चा अमीर और गरीब नहीं है, सभी बच्चे एक बराबर हैं। यहाँ तुम स्कूल में एजुकेशन लेने आती हो, न कि किसी को नीचा दिखाने। और इस क्लास में सभी बच्चे एक बराबर हैं, यह बात सभी बच्चे अपने दिमाग में अच्छी तरह से फिक्स कर लें। आज के बाद अमीर गरीब स्टूडेंट ऐसा मैं कुछ न सुनूं, ठीक है?
मैम, मैं पार्टिसिपेट करना चाहती हूँ, भले ही मैं हार जाऊँ, लेकिन मैं पार्टिसिपेट कर कर अपने अंदर कॉन्फिडेंस लेकर आना चाहती हूँ। कुछ ना करने से अच्छा है कि कुछ कर लिया जाए। मैं जानती हूँ कि मेरी इंग्लिश अच्छी नहीं है, मैं इंग्लिश में बोल नहीं पाती, लेकिन मैं इंग्लिश सीखने की और बोलने की पूरी कोशिश करूँगी। गुड, वेरी गुड बेटा, तुमने बिल्कुल ठीक कहा। जब तक चलोगी नहीं तो मंजिल तक कैसे पहुंचोगी, और मंजिल तक पहुंचने के रास्ते में जो भी कठिनाई आती है उनसे हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है। तुम्हें पार्टिसिपेट करना चाहिए। चलो सभी बच्चे इस कंपटीशन की तैयारियों में लग जाओ। Good luck. सुहाना मैम वहां से चली जाती हैं। सुहाना मैम के जाने के बाद स्वाति गरिमा को अपने दोस्तों के साथ मिलकर परेशान करने लगती है। क्या गरीब स्टूडेंट तू भी इस इंग्लिश स्पीच कंपटीशन में पार्टिसिपेट करेगी? हाँ <laughs> सपना अच्छा है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं होगा क्योंकि तू इंग्लिश बोल ही नहीं पाएगी, क्योंकि तू इंग्लिश बोलना अब सीखेगी और हम बचपन से ही इंग्लिश बोल रहे हैं और पढ़ रहे हैं। <laughs> बेचारी गरीब का सपना तो देखो, इंग्लिश बोलेगी वो भी स्टेज पर सबके सामने। <laughs> स्वाति, मैं जानती हूँ कि मैं तुम्हारी तरह फटाफट इंग्लिश नहीं बोल सकती क्योंकि मैंने कभी इंग्लिश सब्जेक्ट पढ़ा ही नहीं है, लेकिन मैं कोशिश तो कर सकती हूँ। और कहते हैं ना, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। चल गरीब स्टूडेंट, तुझे जितनी कोशिश करनी है उतनी कोशिश कर ले। स्टेज पर जाकर तो तेरे पसीने छूटने ही वाले हैं, क्योंकि तू गरीब स्टूडेंट कुछ नहीं कर पाएगी। हमेशा से सभी कंपटीशन में मैं ही फर्स्ट आ रही हूँ, वैसे भी इस बार भी मैं ही फर्स्ट आऊंगी। मुझे हराने वाला इस स्कूल में कोई पैदा ही नहीं हुआ। स्वाति गरिमा का मजाक उड़ाकर वहां से चली जाती है। गरिमा इंग्लिश की पूरी तैयारी करती है। वह कोशिश करने में बिल्कुल भी कमी नहीं छोड़ती, अपना 110% देती है। और अब वह दिन आ जाता है जिस दिन स्कूल में इंग्लिश स्पीच कंपटीशन था। एक एक करके सभी बच्चे इंग्लिश में स्पीच देते हैं, स्वाति भी देती है। लेकिन जब गरिमा स्टेज पर जाती है तो स्वाति अपने दोस्तों के साथ हंसने लगती है। <laughs> अब देखना यह गरीब कैसे बोलेगी, क्योंकि इससे इंग्लिश तो बोली जाएगी नहीं। यहाँ ये सबको बहुत एंटरटेन करने वाली है, बहुत मज़ा आएगा, बहुत मज़ा। जब सब इसके ऊपर बहुत हंसेंगे तब इस गरीब स्टूडेंट को एहसास होगा कि इसने कितनी बड़ी गलती की है स्टेज पर आने की। <laughs> स्वाति हंस रही थी और सोच रही थी कि गरिमा इंग्लिश में स्पीच दे ही नहीं पाएगी, लेकिन जब वह फटाफट इंग्लिश बोल रही थी और उसकी कहीं पर भी कोई गलती नहीं होती, बिना देखे और बिना अटके वह पूरी स्पीच दे देती है। सभी बच्चों की आंखें खुली की खुली रह जाती हैं और सबसे ज्यादा हैरान स्वाति ही होती है कि एक गरीब स्टूडेंट जिसने कभी इंग्लिश पढ़ी नहीं, सीखी नहीं, वह इतनी जल्दी इतनी अच्छी इंग्लिश कैसे बोल सकती है। प्रिंसिपल मैम उसे ट्रॉफी देती हैं और दस हजार रुपये का चेक, जिसे पाकर वह बहुत खुश होती है और उसकी class teacher उसकी बहुत तारीफ करती हैं।
वेरी गुड गरिमा बेटा, वेरी गुड, तुमने तो कमाल ही कर दिया। मुझे उम्मीद नहीं थी कि तुम इतनी अच्छी इंग्लिश इतनी जल्दी बोल पाओगी। वेरी गुड बेटा, मेहनत और कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। तुमने रात दिन इंग्लिश सीखने में लगा दी, जिस वजह से तुम्हें उसका परिणाम मिला है। और मुझे उम्मीद है कि इस साल स्कूल में तुम ही फर्स्ट आने वाली हो। तुम्हारी मेहनत और लगन देखकर मुझे ऐसा ही लगता है। हम्म, ये गरीब स्टूडेंट देखो तो मेरी नौकरानी की बेटी है और कैसे इसका इतना नाम हो रहा है। यह प्राइज मुझे मिलना चाहिए था, यह ट्रॉफी मुझे मिलनी चाहिए थी, लेकिन नहीं, इस गरीब के हाथ में। और देखो तो टीचर इसका फ्यूचर भी देख रही हैं, उन्हें लगता है कि यही फर्स्ट आएगी, लेकिन मैं ऐसा होने नहीं दूंगी। एक गरीब स्टूडेंट को मैं जीतने नहीं दूंगी, कभी नहीं। स्वाति इस कंपटीशन के बाद गरिमा से और भी ज़्यादा जलने लगती है, क्योंकि इस कंपटीशन के बाद गरिमा सभी टीचर्स प्रिंसिपल के सामने एक अच्छी स्टूडेंट साबित हो चुकी थी और सभी टीचर्स उसकी बहुत तारीफ भी किया करती थी, जो स्वाति को बिल्कुल भी पसंद नहीं आता। गरिमा के स्कूल आने से पहले स्वाति की तारीफ होती थी। ऐसे ही समय बीत रहा था, एग्जाम आने वाले थे, तभी स्वाति घर में बैठकर प्लान बनाती है। ऐसा मैं क्या करूं? उस गरीब की पढ़ाई देखकर तो मुझे ऐसा लग रहा है कि सच में वो ही इस स्कूल में फर्स्ट आने वाली है। अगर ऐसा हो गया तो मैं तो किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं बचूंगी। मेरे दोस्त मेरा कितना मजाक उड़ाएंगे और मम्मी मुझे कितना सुनाएंगी कि उनकी नौकरानी की बेटी फर्स्ट आ गई और मैं नहीं। ऐसा क्या करूं जो वह गरीब स्टूडेंट मेरे स्कूल से ही निकल जाए। उस गरीब की मैं शक्ल भी नहीं देखना चाहती। स्वाति पूरी रात यही सोचने में लगा देती है कि वह गरिमा को कैसे स्कूल से निकाले और उसे एक खतरनाक प्लान आ भी जाता है। अगले दिन वह प्रिंसिपल मैम के कैबिन में जाकर क्वेश्चन पेपर चुरा लेती है और चुपके से बेचारी गरिमा के बैग में रख देती है। अगले दिन सभी बच्चे एग्जाम देने आते हैं। गरिमा ने बहुत अच्छी पढ़ाई की थी। वह सभी क्वेश्चंस के आंसर फटाफट आंसर शीट पर लिख देती है और वह टाइम पूरा होने से पहले ही टीचर को पेपर दे देती है। अभी 45 मिनट बाकी हैं और तुमने इतनी जल्दी पेपर कर दिया, पूरा क्या है ना? यस मैम, मुझे सभी क्वेश्चंस के आंसर आते थे। मैम, मुझे नहीं लगता कि कोई भी स्टूडेंट इतनी जल्दी पेपर अपना कंप्लीट कर सकता है। ज़रूर इसने चीटिंग की होगी या फिर इसे सभी क्वेश्चंस पहले ही पता होंगे, तभी तो इसने इतनी जल्दी पेपर कंप्लीट कर दिया। मैम, मुझे लगता है कि आपको इसकी तलाशी लेनी चाहिए, कहीं इसने चीटिंग तो नहीं की। नो नो मैम, मैंने चीटिंग नहीं की। मैं चीटिंग करने के बारे में सोच भी नहीं सकती। मुझे सब क्वेश्चंस आते थे। ठीक है, आप मेरी और मेरे बैग की तलाशी ले सकती हैं, मैंने कोई चीटिंग की ही नहीं है। स्वाति को ज़रूर कोई गलतफहमी हो रही है।
बेचारी गरिमा, वह तो सच्ची थी, उसे क्या पता था कि उसके बैग में स्वाति ने क्या कारनामा करके रखा है। जब गरिमा के बैग की तलाशी ली जाती है तो उसके अंदर क्वेश्चन पेपर निकल जाता है, जिसे देखकर टीचर को बहुत ही ज्यादा गुस्सा आता है। गरिमा, गरिमा तुम ऐसा भी कर सकती हो, मुझे बिल्कुल भी अंदाजा नहीं था। तुमने क्वेश्चन पेपर चुराया सिर्फ इसलिए ताकि तुम स्कूल में फर्स्ट आ सको। तुम्हारी सोच इतनी भी छोटी हो सकती है। मैं अभी प्रिंसिपल मैम को बुलाती हूँ और तुम्हें स्कूल से रेस्ट्रिकेट करवाती हूँ। तुम जैसी गरीब स्टूडेंट इस स्कूल में पढ़ने के काबिल ही नहीं हो। आज से पहले कभी इस स्कूल में चीटिंग नहीं की गई और तुमने आते ही चीटिंग करना शुरू कर दी। सुहाना मैम प्रिंसिपल मैम को बुलाती हैं और उन्हें सब बताती हैं, जिसे सुनने के बाद प्रिंसिपल मैम को भी बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आता है। तभी गरिमा कहती है, मैम, मैम मैंने ये सब कुछ नहीं किया, मेरी बात का विश्वास कीजिए, मैंने चीटिंग नहीं की। मैं चीटिंग करने के बारे में सोच भी नहीं सकती, क्योंकि मैं जानती हूँ कि चीटिंग से पास होना तुम्हारे भविष्य को उज्जवल नहीं बल्कि अंधकार में धकेल देता है। और मैं गरीब अपने पैरों पर कुल्हाड़ी क्यों मारूंगी? मैं तो अपने पैरों पर खड़ा होना चाहती हूँ, अपनी गरीबी खत्म करना चाहती हूँ। तो फिर आप ही सोचिए कि मैं चीटिंग कैसे कर सकती हूँ। मैंने सब कुछ पढ़ा था, मैंने चीटिंग नहीं की, मैंने चीटिंग नहीं की। ठीक है गरिमा, अभी दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। मैंने अपने कैबिन में हिडन कैमरा लगाया है, जिससे पता चल जाएगा कि मेरे कैबिन में कौन आया था, किसने क्वेश्चन पेपर चुराया। सब कुछ पानी की तरह साफ हो जाएगा। कि, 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 क्या प्रिंसिपल मैम के कैबिन में सीसीटीवी कैमरा था? मुझे तो पता ही नहीं था। यह मैंने क्या कर दिया, अब क्या होगा? मुझे तो स्कूल से निकाल दिया जाएगा। इस गरीब को फंसाने के चक्कर में मैं खुद फंस गई। स्वाति बहुत ही ज़्यादा घबरा जाती है। Principal ma'am CCTV camera check करती हैं तो सब कुछ साफ साफ नज़र आ जाता है कि क्वेश्चन पेपर किसने चुराया था, और वह स्वाति के पेरेंट्स को बुलाती हैं और उसकी शिकायत करती हैं। स्वाति के पेरेंट्स को अपनी बेटी की तरफ से बहुत ही ज़्यादा शर्मिंदगी महसूस होती है। स्वाति को स्कूल से निकालने की बात की जा रही थी कि तभी गरिमा प्रिंसिपल मैम से कहती है, मैम स्वाति को एक मौका दे दीजिए, उसने चीटिंग करने के लिए सब कुछ नहीं किया था, बल्कि मुझ जैसी गरीब स्टूडेंट को इस स्कूल से निकलवाने के लिए किया था। उससे गलती हो गई, उसे माफ़ कर दीजिए। मैं नहीं चाहती कि उसे इतनी बड़ी सज़ा मिले। गरिमा तुम कितनी अच्छी हो। मैंने जब से तुम इस स्कूल में आई हो तुम्हें परेशान करने का एक मौका नहीं छोड़ा। हमेशा तुम्हारी गरीबी का मजाक उड़ाया, तुम्हें इस स्कूल से निकलवाने की भी पूरी कोशिश की, उसके बाद भी तुम मेरी मदद कर रही हो, सच में तुम बहुत अच्छी हो, मुझे माफ़ कर दो। आज के बाद मैं तुम्हें कभी परेशान नहीं करूंगी, कभी गरीबों का मजाक नहीं उड़ाऊंगी, मुझे माफ़ कर दो। स्वाति को अपने किए पर पछतावा हो जाता है और गरिमा के कहने पर प्रिंसिपल मैम स्वाति को एक मौका दे देती हैं। अब स्वाति पूरी तरह से बदल चुकी थी और वह गरिमा की बहुत अच्छी दोस्त बन जाती है और इस तरह एक गरीब स्टूडेंट और अमीर स्टूडेंट दोनों दोस्त बन जाती हैं और एक साथ पढ़ाई करती हैं, एक साथ खाना खाती हैं और एक साथ इंजॉय करती हैं।